हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं उषा सैनी और आज मैं आपको एक जेंट्स कैप डिजाइन दिखाऊंगी। ये देखिए, ये दो सीधे और दो उल्टे का मैंने इसमें फंदे बनाए हैं और इसमें मैंने डाले हैं 120 फंदे, 120 बनाने के बाद इसको मैंने साढ़े आठ इंच बनाया है। ये देखिए, इसको साढ़े आठ इंच तक बनाया है 120 फंदे डालने के बाद। और अब मैं इसमें इस तरह की शेप दूंगी, जैसे ये है ना, ये एक रेडीमेड कैप की शेप है। और इस तरह की शेप देने के लिए हमें कैसे फंदे घटाने हैं ये बताऊंगी मैं। ये देखिए, आधे फंदे मैंने घटा लिए हैं इस तरीके से, और आधे फंदे मैं आपको घटा के दिखाऊंगी कि कैसे घटाने होते हैं हमें फंदे इस तरह की शेप देने के लिए, गोलाई वाली। और <clears throat> 120 फंदे के हाफ फंदे कर लिए मैंने। 60 फंदे करने के बाद ये मैंने इधर से चार चार फंदे करके घटाए हैं, चार इधर चार इधर से। जब हमारे यहाँ 8 फंदे बचे फिर मैंने उनको इकट्ठा घटा दिया। अब देखिए तरीका बता देती हूँ। ये देखिए, पहले 60 फंदे के हमने घटाए, अब 60 फंदे के इधर से अभी हमें चार चार फंदे घटाने हैं, चार इधर से और चार उधर से। ये देखिए, चार इधर से घटा लिए मैंने। ये थोड़ा सा डार्क कलर है। इस तरीके से चार फंदे घटा लिए। अब मैं इसको बिल्कुल सिंपल जो सीधे उल्टे के फंदे हैं वो बना लूँगी और हर बार इसी तरीके से घटाते हुए चार इधर से और चार इधर से। जब ये आठ फंदे बचेंगे ऊपर टोटल, फिर इनको मैं आपको दिखाऊंगी। अभी मैं इनको ऐसे चार चार फंदे घटा के बना लेती हूँ। अब देखिए, ये आठ फंदे अब बच गए हैं और जैसे यहाँ पर आठ फंदे घटान बनाने के बाद बचे थे जो, ये मैंने घटाए थे। अब मैं ये आठ घटाऊंगी। चार चार फंदे घटाने के बाद जितने भी फिर हमारे ये आठ फंदे बचे हैं ये इकट्ठे घटा दूंगी मैं। अब ये देखिए इस तरीके से। अब इसकी सिलाई करूँगी मैं और सिलने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ मैं इसकी कैसी शेप आती है। इसको मैं पूरी सिलाई कर लेती हूँ। यहाँ से ये गोलाई हो जाएगी इसकी और ये बहुत ही सुंदर कैप होती बनती है। जब इसकी ओढ़ते हैं इसकी बहुत ही अच्छी शेप आती है और मैं सिलने के बाद दिखाऊंगी आपको।